तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं पिपलेसर महादेव तो देखिए यह रोड बहुत जमानों पुराना है यह देखिए आपको जुम करके दिखाऊं मैं तो उपर पाड़ के उपर है यह मिर भर्वु और मैं यहां मंदीर के नजारा दिखाता हूं कितना प्यारा कित जारा यह पीछे कालब की तरफ जारा और यहीं से हम लोग बेचे के तरफ टानल लेंगे तो पहुंच चुके हैं मंदीर बे तो आप लोग पीछे यह महादेवजी का मंदीर श्री प्लेशर महादेवजी का मंदीर तो यह पर कायते से रिखा हूँ आए कि सरापिकर मंदीर बपरेशना करें ओग नमो नारायन संथ श्री बालगिरी जी महाराज तो चलो पर नारायन तो चलो अम लोग लेता है पर फेष्ट कर दो दो, कर दो, कर दो प्रिए देखिये है अनुमांजीगा मंदिर आप पिछे देख पाएंगे तो बहुत गरिन दी पॉष्राण पाड़ी आप जाएंगे वहां पर उपड़ और बहुत उपर है पैर गड़ा में तो चड़ना अतना असान नहीं है तो गाइस अभी हम लुक चलाएंगे बहुत उपर तो आपको मैं बन देखिया है कर दो आपको मैं बन देखिया है तो अभी हम लोग हम लोग महादेवजी का दर्शन करने वाले हैं तो आपको मैं दिखा दूँ के यह है मिर पर्बू ओम्नमश्वाय हर हर मादेव और यहां पर एक कुंड कुवा बना हुआ है जो पानी के लिए रखा हुआ है कि जब भी यहां से पानी निकलता होगा तो यह कुवा में भर दाता है फिर यहां से शिदी आगे जाती इस अपलेई तो देखे और यहां से उपर से आपको मैं यहां मंदिर के नज़ारा दिखा दाओं कितना प्यारा कितना संदर नज़र आ रहा है चार अत्रप गरा जंगल है एक तम प्यान का गंगोर जंगल और निच के बीचो बीच में यह मंदिर बना हुआ है और जब बारिश के टाम यहां पर पानी इतना बहता है इस से भी और यह निचे से भी जो नाला है फूल बड़ा हुआ रहता है भी से मंदिर ज़े रहती आने जाने की अब इस से ना जाने सकते पूरा कि अब हम लोग जाएंगे मंद्याड दाना बाबा की जो रस्ते में में आते हुए बताया था आपको तो है मंद्याड दाना बाबा तो अगर वहाँ पर अगर पब्लिक अंदर जा रही होगी तो हम लोग नीचे जाएंगे अगर कोई नहीं जा रहा होगे तो मैं बाहरी तर्षन करके घर की तरफ चले जाएंगे देख लेते हैं अगर कोई जाहरा होगा पाच तो गाइस अभी हम लोग पहुंचे मंद्याड दाना बाबा के रोड़ वाले स्तान पर क्योंकि अंदर हम ल दिखाएंगा तो चलो दोस्तों इसके साथ में यहीं पर यह व्लोग भी महादेवाले मैं एड़ करूंगा आप लोगों देखिए मजा आएगा आप लोगों को और भी यहां से ब्लोग को इसके साथ में एड़ कर दूँगा मैं अगरती लगा के